तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Economics class 12th का चैप्टर 9 सरकारी बजट एवं अर्थव्यवस्था की मोस्ट इंपॉर्टेंट objective question के बारे में, जो आपके 2021 की इंटर की परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और यदि आप इस वीडियो को कंप्लीट देख लेते हैं तो आप लोगों को 2021 की इंटर की परीक्षा में 10 नंबर यानी 10 मार्क्स गारंटी मिलेंगे। सो वीडियो को पूरा जरूर देखिए और साथ ही साथ लाइक करके अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। और ये हम लोगों का चैप्टर 9 है और इससे पहले मैंने चैप्टर 1 से लेकर चैप्टर 8 तक की objective question वाली वीडियो अपलोड कर चुका हूं। अगर आपने उन वीडियोज को नहीं देखे हैं तो लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाकर देख लीजिए। या फिर आप इस वीडियो को कंप्लीट देखिए यानी पूरा देखिए, और पूरा देखने के बाद अंत में आपको इस बॉक्स में एक वीडियो मिलेगी, वो हम लोगों की चैप्टर 8 की वीडियो होगी, तो उसे आप जरूर देखिएगा, लेकिन इस चैप्टर 9 को कंप्लीट देखने के बाद। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और इस वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन यानी पहला क्वेश्चन, प्राथमिक घाटा होता है। तो एक का जो सही आंसर होगा ऑप्शन ए, वित्तीय घाटा माइनस ब्याज भुगतान। प्राथमिक घाटा होता है वित्तीय घाटा माइनस ब्याज भुगतान, तो एक का सही आंसर ऑप्शन ए। और ये क्वेश्चन BSEB द्वारा 2018 में पूछा गया था, जो आपके 2021 की इंटर की परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सो वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। चलिए आगे देखते हैं। और नेक्स्ट हम लोगों का दूसरा number question, question 2, budget निम्नांकित प्रकार के होते हैं। बजट जो है वो किस प्रकार के होते हैं? तो बजट होते हैं संतुलित बजट, बचत का बजट और घाटे का बजट, ये तीनों। तो दो का जो सही आंसर होगा ऑप्शन डी, उपर्युक्त सभी। ये क्वेश्चन भी देखिए कितना इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हम लोगों का तीसरा नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन राजकोषीय घाटे से होने वाला खतरा है? निम्न में से कौन जो है वो राजकोषीय घाटे से होने वाला खतरा है? तो तीन का जो सही आंसर होगा ऑप्शन बी, स्फीतिकारी दबाव। कौन सा? तो स्फीतिकारी दबाव, यानी तीन का सही आंसर ऑप्शन बी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। और नेक्स्ट हम लोगों का चौथा number question, question number 4, निम्न में से कौन सरकार द्वारा उधार लेने के कारणों की ओर ध्यान आकर्षित करता है? तो चार का जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी, राजस्व घाटा। निम्न में से कौन सरकार द्वारा उधार लेने के कारणों की ओर ध्यान आकर्षित करता है यानी अट्रैक्ट करता है? तो चार का जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी, राजस्व घाटा। चलिए आगे देखते हैं। और नेक्स्ट देख लीजिए हम लोगों का पाँच number question, question number 5, budget निम्न में से कौन सा शब्द है? बजट जो है वो निम्न में से कौन सा शब्द है? तो पाँच का सही आंसर ऑप्शन सी यानी फ्रेंच। बजट कौन सा शब्द है? तो बजट एक फ्रेंच शब्द है, यानी पाँच का सही आंसर ऑप्शन सी। ये भी क्वेश्चन देखिए BSEB द्वारा 2018 में पूछा गया था। चलिए आगे देखते हैं। और नेक्स्ट देख लीजिए हम लोगों का सिक्स नंबर क्वेश्चन, राजकोषीय नीति के अंतर्गत किसे शामिल किया जाता है? राजकोषीय नीति जो है उसके अंतर्गत किसे शामिल किया जाता है? तो छः का जो सही आंसर होगा ऑप्शन डी, इनमें से सभी, अर्थात सार्वजनिक व्यय, कर और सार्वजनिक ऋण, इन तीनों को शामिल किया जाता है राजकोषीय नीति के अंतर्गत, यानी छः का सही आंसर ऑप्शन डी। नेक्स्ट हम लोगों का सात नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा सरकार का पूंजीगत व्यय है? निम्नलिखित में से कौन सा जो है सरकार का पूंजीगत व्यय है? तो सात का जो सही आंसर होगा ऑप्शन ये, ब्याज का भुगतान। ब्याज का भुगतान क्या है? तो सरकार का पूंजीगत व्यय, यानी सात का सही आंसर ऑप्शन ए। और नेक्स्ट देख लीजिए हम लोगों का आठ number question, question number eight, budget में हो सकता है। बजट में हो सकता है अर्थात बजट में क्या-क्या हो सकता है? ऑप्शन ए आगम घाटा, ऑप्शन बी वित्तीय घाटा, ऑप्शन सी प्रारंभिक घाटा, ऑप्शन डी इनमें से सभी। तो फ्रेंड्स इस आठ नंबर objective question का आंसर आप लोगों को करना है। अगर आप लोगों को इसका आंसर पता हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें, और आंसर ना पता हो फिर भी कमेंट करें, मैं आप लोगों को आंसर कर दूंगा। सो इस आठ नंबर के जो objective question का जो राइट आंसर है उसे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। और देख सकते हैं क्वेश्चन कितना इंपॉर्टेंट है। वी एस ई बी द्वारा दो हज़ार बारह एवं दो हज़ार सोलह में पूछा गया था, जो आपके दो हज़ार इक्कीस की इंटर की परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे देख लेते हैं। और नेक्स्ट हम लोगों का नौ नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? ठीक है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो नौ का जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी, राजकोषीय घाटा प्राथमिक घाटे और ब्याज भुगतान का योग होता है। कौन सा कथन सही है? तो राजकोषीय घाटा प्राथमिक घाटे और ब्याज भुगतान का योग होता है, यानी नौ का सही आंसर ऑप्शन सी। नेक्स्ट हम लोगों का दस number question, question number ten, budget, यानी बजट क्या है? तो बजट जो है वो सरकार के आय व्यय का ब्यौरा है, सरकार की आर्थिक नीति का दस्तावेज है, सरकार के नए कार्यक्रम का विवरण है। ये तीनों, यानी दस का जो सही आंसर होगा ऑप्शन डी, इनमें से सभी। बजट है सरकार के आय व्यय का ब्यौरा, सरकार की आर्थिक नीति का दस्तावेज और सरकार के नए कार्यक्रमों का विवरण, ये तीनों। तो दस का जो सही आंसर ऑप्शन डी, इनमें से सभी। और नेक्स्ट देख लीजिए हम लोगों का ग्यारह number question, question number eleven, असंतुलित बजट में, अर्थात असंतुलित बजट में क्या होता है? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन डी, केवल बी एवं सी दोनों, अर्थात आय की अपेक्षा व्यय अधिक होता है, घाटा ऋण या नोट छापकर पूरा किया जाता है, ये दोनों। तो ग्यारह का जो सही आंसर होगा ऑप्शन डी, केवल बी एवं सी दोनों। नेक्स्ट हम लोगों का बारह नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन अप्रत्यक्ष कर है? अर्थात निम्न में से कौन जो है वो अप्रत्यक्ष कर है? तो बारह का जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी, उत्पादन शुल्क, अर्थात उत्पादन शुल्क जो है ये अप्रत्यक्ष कर के अंतर्गत आता है, यानी बारह का सही आंसर ऑप्शन सी। चलिए आगे देखते हैं। और नेक्स्ट हम लोगों का देख लीजिए तेरह नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा प्रत्यक्ष करों का जोड़ा है? निम्नलिखित में से कौन सा जो है वो प्रत्यक्ष करों का जोड़ा है? तो तेरह का जो सही आंसर होगा ऑप्शन डी, संपत्ति कर और आयकर। कौन सा? तो संपत्ति कर और आयकर, यानी तेरह का सही आंसर ऑप्शन डी। नेक्स्ट हम लोगों का चौदह नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी राजस्व प्राप्ति नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सी जो है राजस्व प्राप्ति नहीं है? तो चौदह का जो सही आंसर होगा ऑप्शन ए, ऋणों की वसूली, अर्थात ऋणों की वसूली जो है वो राजस्व प्राप्ति के अंतर्गत नहीं आता है। चलिए आगे देखते हैं और नेक्स्ट हम लोगों का पंद्रह नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक घाटे का सही माप है? तो पंद्रह का जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी, राजकोषीय घाटे और ब्याज भुगतान का अंतर। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक घाटे का सही माप है? तो राजकोषीय घाटे और ब्याज भुगतान का अंतर, यानी ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट हम लोगों का सिक्सटीन यानी सोलह नंबर क्वेश्चन, भारत का वित्तीय वर्ष है। भारत का वित्तीय वर्ष है, देख सकते हैं क्वेश्चन कितना इंपॉर्टेंट है। तो 16 का जो सही आंसर होगा ऑप्शन ए होगा, यानी 1 अप्रैल से 31 मार्च तक। भारत का वित्तीय वर्ष है 1 अप्रैल से 31 मार्च तक, यानी 16 का सही आंसर ऑप्शन ए। चलिए आगे देखते हैं और नेक्स्ट हम लोगों का 17 नंबर क्वेश्चन, सरकार बजट के माध्यम से निम्नलिखित में किन उद्देश्यों को पूरा करने का प्रयास करती है? ठीक है, यानी सरकार जो है वो बजट के माध्यम से निम्नलिखित में से किन उद्देश्यों को पूरा करने का प्रयास करती है? तो आर्थिक विकास का प्रोत्साहन, संतुलित क्षेत्रीय विकास, आय एवं संपत्ति का पुनर्वितरण, ये तीनों। तो सत्रह का जो सही आंसर होगा ऑप्शन डी, इनमें से उपर्युक्त सभी, अर्थात ऑल ऑफ these. सत्रह का सही आंसर ऑप्शन डी। नेक्स्ट हम लोगों का अठारह नंबर क्वेश्चन, बजट के संगठक निम्नलिखित में कौन है? बजट के संगठक जो है वो निम्नलिखित में कौन है? तो अठारह का जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी होगा, ए और बी दोनों, अर्थात बजट प्राप्तियां और बजट व्यय, ये दोनों। तो अठारह का सही आंसर ऑप्शन सी। और नेक्स्ट देख लीजिए हम लोगों का उन्नीस नंबर क्वेश्चन, बजट प्राप्तियों के संगठक निम्नलिखित में कौन है? बजट प्राप्तियों के संगठक निम्नलिखित में से कौन है? तो उन्नीस का जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी, ए और बी दोनों, यानी राजस्व प्राप्तियां और पूंजीगत प्राप्तियां, ये दोनों। तो उन्नीस का सही आंसर ऑप्शन सी। नेक्स्ट हम लोगों का बीस नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, सरकार के कर राजस्व में शामिल है। सरकार के कर राजस्व में क्या क्या शामिल है? तो आयकर, निगम कर और सीमा शुल्क, ये तीनों। तो बीस का जो सही आंसर होगा ऑप्शन डी, इनमें से सभी। चलिए आगे देखते हैं और इसको थोड़ा कर लेते हैं जूम आउट ताकि आप लोगों को सही से दिखाई दे।
और नेक्स्ट हम लोगों का 21 नंबर क्वेश्चन, प्रत्यक्ष कर के अंतर्गत निम्नलिखित में किसे शामिल किया जाता है? यानी प्रत्यक्ष कर में किसे शामिल किया जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी, ए और बी दोनों, अर्थात आयकर और उपहार कर, इन दोनों को प्रत्यक्ष कर के अंतर्गत शामिल किया जाता है। यानी 21 का सही आंसर ऑप्शन सी। नेक्स्ट हम लोगों का 22 नंबर क्वेश्चन, अप्रत्यक्ष कर के अंतर्गत निम्नलिखित में किसे शामिल किया जाता है? तो 22 का जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी, ए और बी दोनों, यानी उत्पादक शुल्क, सॉरी उत्पाद शुल्क और बिक्री कर, ये दोनों किसके अंतर्गत शामिल किया जाता है? तो अप्रत्यक्ष कर के अंतर्गत, यानी 22 का सही आंसर ऑप्शन सी। आप लोग याद रखिएगा, जब बोलेगा प्रत्यक्ष कर तो आयकर और उपहार कर, और जब बोलेगा अप्रत्यक्ष कर तब उत्पाद शुल्क और बिक्री कर। याद रखिएगा, दोनों क्वेश्चन में डिफरेंस है थोड़ा थोड़ा। चलिए आगे देखते हैं। और नेक्स्ट हम लोगों का तेईस नंबर क्वेश्चन, ऐसे व्यय जो सरकार के लिए किसी परिसंपत्ति का सृजन नहीं करते हैं क्या है? अर्थात उस व्यय को हम लोग क्या कहेंगे जो सर, जो किसी परिसंपत्ति का सृजन नहीं करते हैं। तो तेईस का जो सही आंसर होगा ऑप्शन ये राजस्व व्यय। ठीक है, ऐसे व्यय जो सरकार के लिए किसी परिसंपत्ति का सृजन नहीं करते हैं उसे राजस्व व्यय कहते हैं। यानी तेईस का सही आंसर ऑप्शन ये। आप लोग देख सकते हैं कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट हम लोगों का 24 नंबर क्वेश्चन, बजट की अवधि क्या होती है? यानी बजट की अवधि कितनी होती है? तो 24 का जो सही आंसर होगा ऑप्शन ये वार्षिक। ठीक है, यानी बजट की अवधि वार्षिक होती है, एनुअल होती है, यानी 24 का सही आंसर ऑप्शन ए। नेक्स्ट देख लीजिए हम लोगों का 25 नंबर क्वेश्चन, भारत में एक रुपया का नोट कौन जारी करता है? भारत में जो एक रुपया का नोट चलता है उसे कौन जारी करता है? तो भारत में एक रुपया का नोट कौन? भारत सरकार का वित्त मंत्रालय जारी करता है। कौन करता है? तो भारत सरकार का वित्त मंत्रालय, यानी 25 का सही आंसर ऑप्शन बी। नेक्स्ट हम लोगों का 26 नंबर क्वेश्चन, पूंजी बजट शामिल करता है, यानी पूंजी बजट क्या शामिल करता है? तो पूंजी बजट जो है वो पूंजी प्राप्तियां तथा पूंजीगत प्राप्तियां तथा पूंजीगत व्यय को शामिल करता है। पूंजी बजट शामिल करता है पूंजीगत प्राप्तियां तथा पूंजीगत व्यय, यानी 26 का सही आंसर ऑप्शन बी। नेक्स्ट हम लोगों का 27 नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 27, निम्नलिखित में से कौन अप्रत्यक्ष कर है? यानी निम्नलिखित में से कौन जो है वो अप्रत्यक्ष कर के अंतर्गत आता है? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन डी, इनमें से सभी, अर्थात उत्पाद शुल्क, बिक्री कर और सीमा शुल्क, ये क्या है? तो ये तीनों अप्रत्यक्ष कर है। तो 27 का सही आंसर ऑप्शन डी। नेक्स्ट हम लोगों का 28 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा व्यय एक पुल के निर्माण में होता है? अर्थात कौन सा खर्च जो है वो पुल निर्माण में होता है? तो 28 का सही आंसर होगा ऑप्शन ये पूंजीगत व्यय। निम्नलिखित में से कौन सा व्यय एक पुल के निर्माण में होता है? तो पूंजीगत व्यय, यानी 28 का सही आंसर ऑप्शन ए।
नेक्स्ट हम लोगों का उनतीस नंबर क्वेश्चन, विकासशील राष्ट्रों के लिए कौन सा बजट सबसे उपयुक्त होता है? यानी ऐसी कौन सी बजट है जो विकासशील राष्ट्रों के लिए सबसे उपयुक्त होता है? तो उनतीस का जो सही आंसर होगा ऑप्शन ये घाटे का बजट। विकासशील राष्ट्रों के लिए सबसे कौन सा बजट सबसे उपयुक्त होता है? तो घाटे का बजट, यानी उनतीस का सही आंसर ऑप्शन ए। तो फ्रेंड्स, इस उनतीस objective question में से आपको कितने objective question का आंसर पता था, प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें। और चैनल में नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, जिससे हमारे हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके।